नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, हमने मॉर्निंग में एक वीडियो बनाया था कटाप को लेकर, उसमें काफ़ी लोगों के कमेंट आए कि सर जो पेपर था ये तीन तीन सौ नंबर का था। काफ़ी लोगों ने कहा, इसका मतलब हो सकता है पेपर में आप लोगों ने देखा होगा तो लिखा भी होगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर अब सबसे बड़ा सवाल यही हो रहा है काफ़ी लोगों के मन में कि जो पेपर होगा वो 400 में काउंट होगा कि 600 में काउंट होगा, है ना, किसमें काउंट किया जाएगा। और जो हमने मॉर्निंग में जो कटाप बताई थी, आपकी एक्सपेक्टेड कटाप बताई थी, संभावित कटाप, वो हमने 400 में काउंट की थी और लगभग इसी के आसपास रहेगी जो हमने कटाप आपको बताई थी। तो यहाँ पर अब बात हो रही है 600 में। तो देखिए दोस्तों, ये जो हमने आपके सामने पेज खोल रखा है ना, ये पूरा पेज काफ़ी बड़ा है। ये नोटिफिकेशन है, जब इसकी वैकेंसी आपका यूपी एंट्रेंस का बीएड का फॉर्म आया था तब का हम ये नोटिफिकेशन खोल रखे हैं। तो यहाँ पर देखिए सब लिखा हुआ है 2021-23 में, और ये द्विवर्षीय आपका पाठ्यक्रम है, सभी को पता है। तो यहाँ पर दोस्तों हम आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर देखिए आपका साफ-साफ मेंशन है, प्रवेश परीक्षा का प्रारूप 2021 और 23 में। यहाँ पर लिखा हुआ है साफ-साफ, प्रवेश परीक्षा के प्रश्न पत्र में वस्तुनिष्ठ यानी ऑब्जेक्टिव प्रश्न होंगे, प्रत्येक सही उत्तर के दो अंक मिलेंगे। साफ-साफ लिखा हुआ है दो अंक मिलेंगे, है ना। और प्रवेश परीक्षा में दो प्रश्न पत्र होंगे, जैसा कि आप लोगों ने पेपर दिया होगा। अब यहाँ पर, यहाँ पर देखिए साफ-साफ लिखा हुआ है, लेकिन आप लोग अगर बता रहे हैं कि पेपर में 300 लिखा होगा तो वो भी बात सही है, लेकिन अब इन दोनों में कौन सा सही माना जाएगा, 400 वाला माना जाएगा, 600 वाला? आप वीडियो में बने रहिए, सब आपको क्लियर कर देते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, फर्स्ट पेपर में आपके सामान्य ज्ञान और हिंदी के जो आपके 100 नंबर के टोटल 200 नंबर यहाँ पे बताया गया है। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है कुल समय, यहाँ पर देखिए कुल समय 2 घंटे के लिखा हुआ है, जबकि पेपर में आपको समय कितना मिला था, पेपर में आपको समय मिला था 3 घंटे का, है ना। पहले पेपर में समय आपको 3 घंटे को मिला था, जबकि यहाँ पर मेंशन किया गया टाइम को लेकर 2 घंटे का। अब हम आगे बढ़ते हैं, ये नोटिफिकेशन है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, कोई फर्जी नोटिफिकेशन नहीं है। और यहाँ पर अगर द्वितीय प्रश्न पत्र की बात करते हैं तो यहाँ पर देखिए आपका जो रीजनिंग आया था 50 नंबर का, और दूसरा आपका सब्जेक्टिव जो भी कला विज्ञान जिससे भी आप होंगे, तो इसमें भी देखिए समय लिखा हुआ है 2 घंटे का, है ना। और यहाँ पर भी लिखा हुआ है। तो अब ये जो नोटिफिकेशन निकाला गया तो क्या ये गलत टाइप कर दिया गया, क्या ये सही है, है ना। तो देखिए दोस्तों, वैसे नोटिफिकेशन में अगर देखा जाए तो एक चीज़ तो इसमें सही देखने को मिला कि जो क्वेश्चन बताया गया 2 नंबर का, चलो इससे अगर हम सेटिस्फाइड भी हो जाएं, लेकिन यहाँ पर टाइम वाला आपका मेंशन है, जो टाइम वाला आपको क्या है गलत बताया गया है, है ना। तो टाइम वाला गलत बताया गया है, तो हो सकता है या तो इस पे अगर, इस पे अगर हम मानते हैं कि दोष है, गलती यहाँ पे की गई है टाइम में 2 घंटे यानी 3 घंटे, अगर यहाँ पे 3 घंटे कर देते तो हम इसको मान लेते कि चलो ये सही है। अब यहाँ से भी निगेटिव एक पॉइंट आ रहा है कि यहाँ समय गड़बड़ कर रहा है। अब 600 वाला माने पेपर में, तो देखिए यहाँ पर पिछली बार अगर हम बात करते हैं पिछले 2000 इसके पहले वाले, ये 2021-23 से 2020-22 में, तो उस समय पेपर जो है आपका 400 नंबर का काउंट किया गया था, है ना, 400 काउंट किया गया था। निगेटिव मार्किंग पहले भी एक बटा तीन था तो अभी भी है। देखिए निगेटिव मार्किंग में बड़ा लोग कन्फ्यूजन होते हैं, वो नंबर को सोचते हैं, नंबर नहीं, एक बटा तीन का मतलब ये होता है अगर आपके तीन प्रश्न अगर आपके गलत होते हैं तो सही वाला प्रश्न आपका एक गलत हो जाएगा। अब वो प्रश्न दो नंबर का है कि तीन नंबर का है, वो उसी हिसाब से नंबर कम होते हैं। आप नंबर पे मत जोड़ा करिए, एक नंबर दो नंबर इस तरीके से गलत हो जाता है। ये प्रश्नों की संख्या बताता है कि अगर आपके एक बटा तीन है, जब एक नंबर के प्रश्न होते हैं ना, अक्सर एग्जामों में एक नंबर के होते हैं, तो उसमें एक बटा तीन तो पता चलता है कि तीन प्रश्न गलत, एक एक नंबर कट गया, वो एक एक नंबर सिंगल नंबर के होते हैं, उसमें तो एक बटा तीन का समझ में आता है। लेकिन जब दो नंबर तीन नंबर के होते हैं ना, तो आप प्रश्नों से कंपेयर किया करिए कि तीन प्रश्न गलत होंगे तो एक प्रश्न सही वाला कट जाएगा। अब ये दो नंबर का या तीन नंबर का। तो दोस्तों यहाँ पर अगर देखा जाए रिजल्ट पे ओवरऑल, तो यहाँ पर दोनों तरीके से कंपेयर करेंगे तो काफ़ी कन्फ्यूजन हो रहा है, लेकिन हमें जो लग रहा है 400 का ही होगा, क्योंकि ये हो सकता है आपका गलत हो गया हो। लेकिन अगर पेपर में मानते हैं तो देखिए 200 और 300 में काउंट करने का कोई मतलब ही नहीं बनता है। देखिए जो आप दो में जो जोड़ेंगे या तीन में, उसी हिसाब से नंबर बढ़ेगा घटेगा, है ना। तो पिछले का अगर हम पिछले साल का अगर हम कंपेयर करते हैं तो उस हिसाब से 400 ही हुआ था, तो हो सकता है ये आपका 400 ही होगा, है ना। ऐसा नहीं है कि पूरा 100% हम आपको मोहर लगा दे रहे हैं कि 400 में ही काउंट होगा, लेकिन लगभग दोस्तों बहुत ज़्यादा चांस है कि आपका 400 में ही काउंट होगा। बाकी आप निश्चिंत रहिए, अगर आपके अंदर कॉन्फिडेंस है, आपने प्रश्न सही किया है, तो आप इससे आप मत डरिए कि 400 में होता है कि 600 में, कोई विशेष मैटर नहीं है। जब प्रश्न एक प्रश्न दो नंबर का काउंट किया जाएगा तो एक प्रश्न तीन नंबर का, उसी हिसाब से आपके प्रश्न कम होंगे, गलत होंगे, और वही सब रेशियो पड़ेगा। रेशियो पढ़े हैं ना मैथमेटिक्स में, रेशियो का मतलब क्या होता है, जैसे मान लो हमने दस बटे पंद्रह लिखा, इसी का डबल कर दिया तो बीस बटे तीस लिखा। अब इसको काटोगे, मान लो हमने पाँच से ही काट दिया, पाँच दूनी दस, पाँच त्रिका पंद्रह, इसको दस से काटा, दस दूनी बीस, दस त्रिका तीस, तो दो बटा तीन, दो, क्या कोई अंतर दिखा आपको? अब दस बटे पंद्रह का ही है, ये बीस बटा तीस का ही है, उसी हिसाब से नंबर मिले ना। तीस में से हम कहेंगे बीस नंबर हमें प्राप्त हुए हैं, पंद्रह में दस, तो उसी हिसाब से आपका वो घट बढ़ जाएगा, उससे कोई विशेष इफेक्ट नहीं पड़ेगा। ये प्रश्नों पे डिपेंड करता है निगेटिव मार्किंग, है ना। जितने आपके बोला है ना एक बटा तीन अगर है तो तीन गलत तो एक सही। अब तीन नंबर का होगा तीन नंबर कटेगा, दो नंबर का होगा दो नंबर कटेगा, एक नंबर को एक नंबर कटेगा, है ना। तो आप इसमें कन्फ्यूज मत रहिए, ये कोई बहुत बड़ा मैटर नहीं है। आप लोगों ने बहुत कमेंट किया कि सर पेपर में ये वो सब, तो हमने देखिए एडमिट कार्ड पे देखा था और यहाँ पर इसके नोटिफिकेशन में भी 200 अंक लिखा हुआ था। हालांकि टाइम को हमने ध्यान नहीं दिया था, टाइम आज हमने ध्यान दिया, यहाँ टाइम भी गलत लिखा हुआ है। पेपर आपका तीन ही घंटे का हुआ है ना, आप बता दीजिए कमेंट करके। वैसे मोस्टली स्टूडेंट यही कह रहे थे तीन घंटे का ही पेपर था। इसमें भी आप बता दीजिएगा थोड़ा मैसेज करके कि तीन घंटे का था कि दो घंटे का था।
ठीक है ना। तो ठीक है दोस्तों, इसके अलावा इसके बाद हम आपके बीएड के अपडेट दे रहे हैं लगातार। इसके बाद कॉलेज के बारे में बताएंगे कौन सा कॉलेज बेस्ट रहेगा, अच्छा रहेगा, किस कॉलेज में कितनी फ़ीस मिलेगी, वापस कितनी होती है, ये सब कुछ दोस्तों अगले वीडियो पे हम कवर करेंगे। वीडियो देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद। इसके अलावा कोई और भी सवाल हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, बता सकते हैं, उसको अगले वीडियो पे हम कवर कर देंगे। ठीक है दोस्तों, अगले वीडियो पे फिर मिलते हैं। वीडियो देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद।